जब हम नाक से सांस लेते हैं और ये हवा हमारे फेफड़े में जाती है, फेफड़ों से यह हवा इन छोटे-छोटे अंगूर जैसे दिखने वाले एल्वियोलाई के अंदर जाती है। तो एल्वियोलाई के अंदर जो एयर आती है उस एयर में O2 का पार्शियल प्रेशर लगभग 104 mmHg होता है और इन्हीं एल्वियोलाई से ब्लड कैपिलरी जुड़ी रहती है, जिन ब्लड कैपिलरी के अंदर ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर लगभग 40 mmHg होता है। आपको यह बात साफ-साफ पता चल रहा होगा कि जो ब्लड कैपिलरी जुड़ी रहती है एल्वियोलाई से, उसमें O2 का प्रेशर कम होता है। और आपको यह बात तो पता ही होगा कि एयर का मूवमेंट हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर होता है। तो चूंकि इस ब्लड कैपिलरी में O2 का कॉन्सेंट्रेशन कम है, इसलिए एल्वियोलाई से एयर ब्लड में डिफ्यूज हो जाएगा, यानी अब ऑक्सीजन ब्लड में जाकर घुल जाएगा। और जैसे ही O2 blood में आया लगभग 1 से 3% तो हमारे ब्लड के प्लाज्मा में ही घुल जाता है, जिसमें ब्लड में कई सारे महत्वपूर्ण प्रोटीन पाए जाते हैं। लगभग संतानवे से निन्यानवे प्रतिशत O2 हमारे ब्लड में ही पाए जाने वाले रेड blood cell में जाकर बाइंड हो जाते हैं। देखिए यह कैसे होता है। रेड blood cell की संरचना इस तरीके से होती है जिसमें पॉलीपेप्टाइड के चार चेन आपस में जुड़े होते हैं। पॉलीपेप्टाइड का मतलब प्रोटीन ही होता है और इन चेन्स के बीच में होता है। हीम मतलब आयरन कॉन्टेंट, जो कि आयरन से मिलकर बना होता है। जैसे कि इसका नाम पढ़ रहे हैं हीमोग्लोबिन, इसमें हीम का मतलब होता है आयरन से ही है और ग्लोबिन एक प्रोटीन है जिसकी संरचना को ध्यान से देखिए और समझिए। चार पॉलीपेप्टाइड चेन जो कि एक प्रोटीन है, इनमें से हर एक पॉलीपेप्टाइड चेन के बीच में हीम का एक एटम है जहां से एक ऑक्सीजन बाइंड होता है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, एक रेड blood cell में कुल चार हीम के अणु होते हैं, इसलिए एक रेड blood cell में कुल चार ऑक्सीजन के अणु बाइंड हो सकते हैं। जैसे ही O2 bind होता है, रेड blood cell में मौजूद हीमोग्लोबिन के साथ यह हृदय में पहुंचने के बाद पूरे शरीर भर में फैल जाता है और पूरे शरीर भर में फैलने के साथ ही ये हर उन सेल और टिश्यू के पास पहुंच जाता है जहां पर O2 की ज़रूरत होती है। टिश्यू और ऑर्गन के पास पहुंचने के बाद ये O2 rich blood दरअसल जिस ब्लड कैपिलरी में रहता है वहां पर O2 का पार्शियल प्रेशर पंचानवे mmHg तक हो जाता है और जिस टिश्यू पर O2 पहुंचाना होता है वहां पर O2 का पार्शियल प्रेशर 20 mmHg तक ही रह जाता है, यानी O2 का प्रेशर बहुत कम हो जाता है।
टिश्यू लेवल पर इसलिए वहाँ पर लो O2 प्रेशर हो जाता है। यही वजह है कि ब्लड कैपिलरी से O2 डिफ्यूज होकर टिश्यू में चला जाता है, जहां पर सेल में पहुंचने के बाद O2 ग्लूकोज का ऑक्सीडाइजेशन कराता है और ग्लूकोज के ऑक्सीडाइजेशन से कार्बन डाइऑक्साइड और जल बाई प्रोडक्ट के रूप में निकलते हैं, जो कि एक वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं। वेस्ट प्रोडक्ट के रूप में जो कार्बन डाइऑक्साइड बनता है, उसके वजह से टिश्यू में अब कार्बन डाइऑक्साइड का पार्शियल प्रेशर अंठावन एम एम एच जी तक पहुंच जाता है। वही ब्लड कैपिलरी जो ऑक्सीजन प्रोवाइड करा रही थी, वहां पर कार्बन डाइऑक्साइड का पार्शियल प्रेशर 40 एम एम एच जी ही रह जाता है, यानी वहां पर कार्बन डाइऑक्साइड का प्रेशर कम रहता है, जिसकी वजह से कार्बन डाइऑक्साइड डिफ्यूज होकर ब्लड कैपिलरी में चला जाता है, जिसमें से कुछ carbon dioxide red blood cell के साथ ही मिलकर कार्बोनिक एसिड बनाता है और कुछ बाइकार्बोनेट में बदल जाता है। कुछ कार्बन डाइऑक्साइड प्लाज्मा के साथ मिलकर कार्बोनिक एसिड और बाइकार्बोनेट में बदलकर फेफड़ों तक पहुंच जाते हैं, जहां पर पहुंचने के बाद दोबारा से कार्बन डाइऑक्साइड में बदलकर हमारे नाक के जरिए शरीर से बाहर निकल जाते हैं, क्योंकि तब फेफड़ों में कार्बन डाइऑक्साइड का पार्शियल प्रेशर ज़्यादा होता है एज कंपेयर टू हमारे सराउंडिंग कार्बन डाइऑक्साइड के प्रेशर की तुलना में। इस तरीके से O2 हमारे सेल पर पहुंचता है और उन सेल पर बने जो कार्बन डाइऑक्साइड है, जो वेस्ट प्रोडक्ट बन रहे हैं, वो हमारे नाक के जरिए शरीर से बाहर निकल जाते हैं, जिससे हमारा शरीर हेल्दी बना रहता है, सुचारू रूप से चलता रहता है। ये वीडियो आपको कैसे लगा मुझे कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइए और अच्छा लगा होगा तो आप लाइक शेयर कर सकते हैं। और यदि आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए। थैंक यू, धन्यवाद।